सद्गुरु जी तो वो क्या है? ठीक है तो हम सभी के लिए हम अपनी जिन्दगी कैसे जीएं? जिन्दगी जीने का सबसे बड़िया तरीका क्या है? हमें सीधी सीधी और सरल भाशा में बताईए इतना करो और तुम उस दिशा में बढ़ने लगोगे जहां तुम्हें आनन्द मिलेगा, खुशी मिलेगी, जागरुकता मिलेगी और तुम्हें एक अच्छा conscious जीवन जीने लगोगे अगर आप ध्यान दें, अगर हर कोई थोड़ी सी कोशिश भी कर ले, हर कोई थोड़ा सा वक्त निकाले, जीवन के इस हिस्से के लिए, आपके परिवार के लिए नहीं, आपके केरियर के लिए नहीं, नहीं किसी और चीज़ के लिए, सिर्फ जीवन के इस हिस्से के लिए, इसे थोड़ा समय तो दीजिए क्योंकि ये आपकी जिन्दगी में जीवन का सबसे एहम हिस्सा है, है ना? अगर आपको किसी से प्यार हो फिर भी ये जीवन का सबसे ज्यादा एहम हिस्सा है, है ना? तो इस पर थोड़ा ध्यान दीजिए ये कैसे होता है? हम इसको हलके में क्यों लेते हैं मेरा विश्वास कीजिए आप हमेशा के लिए जिन्दा नहीं रहने वाले मैं आपको लंबी उम्र का आशिरवाद दूँगा लेकिन एक दिन तो आपको मरना ही है तो इसे हलके में मत लीजिए अगर आप सुबह जागे अगर आप सुबह जागे ऐसा मैं चाहता नहीं हूँ लेकिन आपको पता होना चाहिए कि आज राज जितने भी लोग सोने जाएंगे उन में से एक लाग से ज्यादा लोग कल सुबह जागेंगे ही नहीं और कल अगर आप और मैं कल सुबह जाग जाते हैं तो क्या ये कमाल की बात नहीं है? एक लाख लोग जागे ही नहीं, आप जाग गए. क्या ये कमाल की बात नहीं है? बस छट को देखिए और मुस्कुराइए. आप अभी भी जिन्दा हैं. और कई लाख लोगों के लिए, कोई ऐसा व्यक्ती, जो उनको प्रिय था, वो जागा नहीं. तो अपने आस-पास के उन पांच-छे लोगों को चेक कीजिए. वो सभी जाग गए? वाव! ये एक शांदार दिन है. आप जाग गए. और वो लोग जो आपके लिए खास हैं, वो जाग गए. क्या ये एक शांदार दिन नहीं है? आपको ऐसा नहीं लगता. Yes. You don't seem to think so. Because the problem is just this. You are living with an idea that you are immortal. शायद आपको ऐसा नहीं लगता. क्योंकि दिक्कत सिर्फ ये है, कि आप इस भ्रह्म में जी रहे हैं, कि आप अमर हैं. आप असल में नहीं सोचते कि आप अमर हैं, लेकिन आप अपनी नश्वरता के प्रती जागरूक नहीं हैं. यानि कहीं न कहीं आपको लगता है कि आप अमर हैं, है न? दिन में कितने पलों में आप जागरूक रहते हैं कि आप नश्वर हैं? अगर आप जागरूक रहते तो क्या आपके पास शिकायतें करने का समय होता किसी के साथ लड़ने का समय होता अपनी जिंदगी के साथ बेकार के काम करने का समय होता अगर आपको पता होता अगर आप जागरूक होते कि आप नश्वर हैं तो उसके सिवाए आप ऐसा कुछ नहीं करेंगे जो आपके और आपके आसपास के लोगों के लिए सबसे ज़्यादा जरूरी है अगर आप बस ये एक चीज करें बस खुद को याद दिलाइए ये मत सोचिए कि ये बुरी चीज है मौत कोई बुरी चीज नहीं है यही वो चीज है जिसने जीवन को मूलिवान बनाया है अगर आप हमेशा के लिए होते हैं तो आपको सहना नामूम के नोता क्या हमें खुशी नहीं है कि हर कोई एक दिन मरता है अगर आप बस इस एक चीज के बारे में जागरूक रहें हर समय आप जागरूक रहें कि मेरी भी मौत होगी ये नहीं कि मैं आज मर जाओंगा चाहत वो नहीं है हम जितना हो सके उतना जीना चाहते हैं लेकिन आप जानते हैं कि एक दिन मैं मर जाओंगा अगर आप बस इस एक चीज के प्रती जागरूक रहें, तो आप खुद बखुद आध्यात्मिक बन जाएंगे हर दिन, हर पल, अगर आप खुद को याद दिलाएं, कि ये छोटा सा जीवन है, मैं नश्वर हूँ एक दिन मैं मर जाओंगा, सिर्फ दो दिन के लिए ऐसा करके देखिए आप अपने अंदर एक बहुती शांदार चीज बन जाएंगे, बस इतना ही ये तो बहुत ही सुन्दर था बस इतने से की ज़रूरत है, अगर आप जीवन का मूल ले जानना चाहते हैं, तो बस इतना जान लीजे, कि एक थोड़े से समय की घटना है